सत श्री अकाल। तो कैसे हैं आपके हालचाल? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो स्वागत है आपका आज की लिस्ट में, जिसमें इस फ्राइडे को रिलीज होने वाली बाकी वेब सीरीज एंड मूवीज के बारे में बताने वाला हूं, जो अभी हमें इस हफ्ते में देखने को मिलने वाली है। तो लिस्ट को पूरा देखें और इस लिस्ट वाली एक भी मूवी या वेब सीरीज मिस ना कर जाएं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो Lockdown Entertainment को सब्सक्राइब करते हुए घंटी दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना ना भूलें। और बाकी ऐसे ही एंटरटेनमेंट की अपडेट्स लेते रहने के लिए Instagram अकाउंट lockdown.entertainment33 को भी फॉलो करना ना भूलें, जहाँ पे अभी मैं डेली के डेली ही पोस्टर के साथ अपडेट देता रहूंगा। तो चलिए अभी इस लिस्ट को शुरू करते हैं, जिसमें सबसे पहले एक नई Gujarati crime thriller movie Pentagon, जो कुछ टाइम पहले ही थिएटर्स में रिलीज हुई थी और अभी ये मूवी 13 अप्रैल मीन से आज से शेमारूमी के OTT platform पे अवेलेबल होने वाली है, जो ओनली गुजराती लैंग्वेज में ही देखने को मिलेगी। जिसकी कहानी एक बड़े बिजनेसमैन से शुरू होने वाली है, जो अपनी एक प्राइवेट वेकेशन के लिए एक नए बड़े रिजॉर्ट में ठहरने के लिए आता है, जो रिजॉर्ट वो खरीदने वाला है। लेकिन कुछ दिनों बाद वो उसी रिजॉर्ट के बाथरूम में मरा हुआ पाया जाता है, जिसके बारे में पुलिस तक को कुछ पता नहीं चलता कि ये कोई कत्ल है या फिर नेचुरली डेथ हुई है, और अगर किसी ने मारा है तो क्यों मारा है। यही इन्वेस्टिगेशन वाली पूरी कहानी इस मूवी की होने वाली है, जो मिस्ट्री इस मूवी के एंड तक बनने वाली है। तो अभी आज ये मूवी देखने के लिए अवेलेबल होने वाली है ओनली गुजराती लैंग्वेज में। तो गुजराती छोकरो रेडी टू वॉच। इसके बाद है 2021 में थिएटर्स में रिलीज हुई एक धांसू Hollywood action crime thriller movie Borrego, जिसे अभी इंडिया में Amazon prime के OTT platform पे हिंदी डब करते हुए रिलीज किया जाने वाला है 13 अप्रैल से। जैसा मैंने पहले ही बताया कि ये एक धांसू मूवी होने वाली है, जिसे मिस तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, जिसकी कहानी एक यंग लड़की की होने वाली है जो अभी डेजर्ट में एक रिसर्च करने के लिए जाने वाली है। लेकिन उसी दौरान वो अपने आसपास देखती है एक प्राइवेट प्लेन को क्रैश होते हुए, तो वो पैसेंजर्स की हेल्प करने के लिए उस हादसे की जगह पे जाती है, जहां पे वो एक बड़े खतरे में फंस जाती है। जब उसे पता चलता है कि जो प्लेन क्रैश हुआ वो एक ड्रग्स से भरा हुआ प्लेन था और उन ड्रग्स को डिलीवर करने वाला बंदा अभी जिंदा है, तो ये लड़की अभी किडनैप हो जाती है, जिसके बाद उसकी मुश्किलों से भरी हुई जर्नी शुरू होने वाली है, जो हमें एक्शन और थ्रिल से भरने वाली है। तो बाकी आगे कहानी में कैसे कैसे सस्पेंस और ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं वो तो इस मूवी में देखते ही बनेगा, जो अभी 13 अप्रैल से Amazon prime के OTT platform पे हिंदी डब में रिलीज होने वाली है। इसके बाद है इस मूवी के जैसी ही एक और नई धांसू टाइप की डार्क क्राइम कॉमेडी मूवी, जिसका नाम है क्वींस ऑन the run, जो एक स्पेनिश ओरिजिनल मूवी है और अभी 14 अप्रैल से नेटफ्लिक्स के OTT platform पर रिलीज होने वाली है। लेकिन बुरी बात है कि ओनली इंग्लिश डब में ही देखनी पड़ेगी, जिसकी कहानी चार लेडीज की होने वाली है, जो अभी एक हॉलीडे ट्रिप पे जाने वाली हैं, जो उन्होंने पहले अपने कॉलेज टाइम में प्लान की थी, जिसको वो अभी एंजॉय करते हुए जाना चाहती हैं। लेकिन इस ट्रिप पे उनके साथ बहुत से पंगे होने वाले हैं, जो उनकी जिंदगी को खतरे में डालने वाले हैं, लेकिन हमें जरूर हंसाने वाले हैं। ये एक 18+ adult dark crime comedy movie है, जो ओनली मैच्योर ऑडियंस के लिए ही बनी है, बॉडी से भी और दिमाग से भी। तो भाइयों आह भी होने वाला है। इसके बाद है नेटफ्लिक्स की एक इंटरनेशनल हिंदी डब बढ़िया period war thriller web series Seven Kings Must Die, जो इंग्लिश और बाकी कई लैंग्वेजेस के साथ साथ हिंदी डब में भी एक साथ ही रिलीज होने वाली है। अगर आपको the kingdom या फिर वाइकिंग्स जैसी वॉर थ्रिलर सीरीज देखना पसंद है तो ये भी आपके लिए एक रिकमेंडेड सीरीज होने वाली है, जिसको मिस तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और बढ़िया बात है कि हिंदी डब में भी रिलीज होने वाली है।
इसके बाद है हॉलीवुड की ओर से एक और नई horror dark comedy movie Renfield, जो अभी OTT पे तो नहीं लेकिन डायरेक्ट थिएटर्स में रिलीज होने वाली है 14 अप्रैल से, जिसमें हमें हॉलीवुड एक्टर निकोलस केज भी मेन रोल में देखने वाला है, जिसकी कहानी हमें डराते हुए हंसाने वाली होने वाली है, जिसमें एक ड्रैकुला के एक नौकर की कहानी है जो अपने मालिक की सेवा करते करते अभी आज़ाद होना चाहता है। तो उसके साथ इस मूवी की कहानी में क्या क्या होने वाला है वो इस मूवी में बाकियों के लिए तो खतरा होने वाला है, लेकिन हमारे लिए हंसी आने वाली है, जो हमें नेक्स्ट मंथ मई में ऑन डिमांड भी देखने को मिल जाएगी। ये भी एक रिकमेंडेड मूवी है, लेकिन ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही देखने को मिलेगी। अगर आपको underrated Hindi crime thriller movies देखना पसंद है तो ये आगे वाली मूवी आपके लिए रिकमेंडेड होने वाली है, जिसके बारे में अभी ज़्यादा लोगों को पता भी नहीं चला, जो अभी 14 अप्रैल से ओनली थिएटर्स में ही रिलीज होने वाली है, जिसमें हमें एक बढ़िया क्राइम मिस्ट्री वाली कहानी देखने को मिलेगी, जब एक प्राइवेट डिटेक्टिव एक खून की इन्वेस्टिगेशन के लिए एक बंदे के घर में जाता है, लेकिन इसके बाद वो बंदा कहानियों का ऐसा जाल बुनने वाला है जो इस डिटेक्टिव के साथ साथ हमें भी चक्करों में डालने वाला है, और वो चक्कर इस कहानी के एंड तक ही खत्म होने वाले हैं। जो भी हो, ट्रेलर देखने से ये एक बढ़िया मूवी लग रही है, जिसे मिस तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर थिएटर्स में नहीं तो इसका OTT पे रिलीज होने का इंतजार कीजिए, लेकिन अपनी लिस्ट में इसको नोट जरूर करके रखना। इसके बाद है नेटफ्लिक्स पे रिलीज होने वाली एक 18+ adult reality TV show series Love is Blind का सीजन 4, जो अभी 14 अप्रैल से नेटफ्लिक्स के OTT platform पे इंग्लिश के साथ साथ हिंदी डब में भी रिलीज होने वाला है, जिसके बारे में आपको पता ही होगा कि कितनी क्रिंज वेब सीरीज है ये, कि अगर एक बार देखनी शुरू कर दी तो ना तो ये छोड़ते बनती है और ना ही ये देखते बनती है, क्योंकि आहा के कारण इसको छोड़ने का मन भी नहीं करता और क्रिंज स्क्रीन प्ले की वजह से इसे देखने का मन भी नहीं करता। तो बाकी आप डिसाइड कीजिए आपको क्या करना है इस वेब सीरीज के साथ। इसके बाद है नेटफ्लिक्स पर रिलीज होने वाली एक नई Spanish horror mystery thriller movie Phenomena, जो भी अभी 14 अप्रैल से ही नेटफ्लिक्स के OTT platform पर रिलीज होने वाली है, लेकिन ओनली इंग्लिश डब लैंग्वेज में, जिसकी कहानी 3 मिडिल एज वुमेन्स की होने वाली है, जो एक पैरानॉर्मल एक्टिविटी को इन्वेस्टिगेट करने वाली हैं, जिनकी वजह से ही एक चर्च के फादर की मौत हुई थी। तो बाकी इस कहानी में क्या होने वाला है और कैसी रहने वाली है वो तो इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन अभी 14 अप्रैल से नेटफ्लिक्स के OTT platform पर अवेलेबल होने वाली है। इसके बाद है पंजाबी ऑडियंस के लिए बनाई गई एक नई क्राइम मिस्ट्री थ्रिलर मूवी यारां दा रुतबा, जिसमें हमें एक बढ़िया स्टार कास्ट के साथ साथ एक बढ़िया मिस्ट्री भरी कहानी भी देखने को मिलने वाली है, जिसमें मेन रोल्स में पंजाबी एक्टर देव खरौड़, प्रिंस कमलजीत सिंह, राहुल देव और भी कई बढ़िया एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, जो अभी 14 अप्रैल से ओनली थिएटर्स में ही रिलीज होने वाली है, जिसकी कहानी एक ऐसे बंदे की कहानी दिखाने वाली है जो अपने ही फादर के मर्डर के जुर्म में जेल में गया होता है और उसी केस पे एक कहानी लिखने के लिए एक राइटर इतना उत्सुक हो जाता है कि वो उसकी कहानी जानने के लिए खुद क्राइम करते हुए उसके पास जेल में पहुंच जाता है। बाकी इस कहानी के एंड तक क्या मिस्ट्री निकल के सामने आने वाली है वो हमें एक्शन, क्राइम और थ्रिल के साथ दिखाया जाएगा इस मूवी में, जो एक बढ़िया रिकमेंडेड मूवी होने वाली है और मई मंथ के एंड तक ये मूवी हमें चौपल के OTT platform पर देखने को मिल सकती है।
इसके बाद है एप्पल प्लस की ओर से रिलीज की जाने वाली एक नई crime mystery thriller web series the last thing he told me, जो भी 14 अप्रैल से एप्पल प्लस के OTT platform पे ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही रिलीज होने वाली है, क्योंकि एप्पल है तो क्या कर सकते हैं। जिसकी कहानी काफ़ी बढ़िया होने वाली है, जिसमें एक औरत का पति अचानक से खो जाता है और किसी को भी पता नहीं चलता वो कहाँ गया, वो जिंदा भी है या नहीं, इसके बारे में भी किसी को कुछ पता नहीं चलता। तो वो लेडी अभी अपनी 16 साल की स्टेप डॉटर के साथ नज़दीक होने वाली है और जानने की कोशिश करने वाली है कि अगर उसको कुछ मालूम है उसके पति के बारे में कि वो अचानक से कहाँ गायब हो सकता है या फिर उसके गायब होने के पीछे किसका हाथ हो सकता है। ये पूरी मिस्ट्री भरी कहानी हमें इस सीरीज में दिखाई जाएगी, लेकिन ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही देखनी पड़ेगी, इंग्लिश सबटाइटल के साथ। इसके बाद है अमेज़न प्राइम की एक hit period comedy drama web series the marvellous Mrs Maisel, जिसका फिनाले सीजन मींस के सीजन 5 अभी 14 अप्रैल से अमेज़न प्राइम के OTT platform पे रिलीज होने वाला है। लेकिन जो भी इस सीरीज को फॉलो करते हैं उनको पता ही होगा कि ये सीरीज ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही आई है, जो ज़्यादा रिकमेंडेड वेब सीरीज तो नहीं है, लेकिन जो भी इस सीरीज को फॉलो करते हैं वो अभी इस सीरीज को देख पाएंगे 14 अप्रैल से। और इस सीरीज की कहानी को इस सीजन में ही खत्म कर दिया जाएगा, क्योंकि ये इस सीरीज का फिनाले सीजन होने वाला है। इस हफ्ते तो जैसे पंजाबी ऑडियंस के लिए एंटरटेनमेंट का एक पिटारा सा खुलने वाला है, मतलब कि कई सारी Punjabi movies and web series OTT and theatres में रिलीज होने वाली हैं। उनमें से ही एक है ये नई Punjabi romantic comedy drama movie Udeekan Teriyan, जो अभी 14 अप्रैल से ओनली थिएटर्स में ही रिलीज होने वाली है, जिसमें पंजाबी कॉमेडियन जसविंदर भल्ला और उनका लड़का मेन रोल में दिखने वाला है, जिसमें एक लव स्टोरी दिखाई जाने वाली है और साथ में कॉमेडी का तड़का भी लगाया जाएगा, जो अभी 14 अप्रैल से ओनली थिएटर्स में ही देखने को मिलेगी। लेकिन जल्दी ही ये मूवी हमें OTT platform ZEE5 या फिर चौपल के OTT platform पर देखने को मिल सकती है, जिसके बारे में जब भी कुछ पता चलता है मैं आपको जरूर बता ही दूंगा। इसके बाद है गुजराती ऑडियंस के लिए एक नई मूवी जय श्री कृष्णा, जो अभी 14 अप्रैल से ओनली थिएटर्स में ही रिलीज होने वाली है, जो नाम से तो धार्मिक मूवी लग रही है बल्कि उसके बिल्कुल ऑपोजिट है। ये एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा मूवी है जिसमें रोमांस ज़्यादा और थोड़ा सा कॉमेडी का तड़का लगाया गया है, जिसका टाइटल ही बस धार्मिक है, बाकी इस मूवी में धार्मिक जैसा कुछ नहीं है। जिसकी कहानी एक लड़के की होने वाली है जो कई सारी गोपियों के बीच में घूमता रहता है, जिसको रासलीला रचाने का शौक होता है और असल में कहानी के आगे बढ़ते हुए उसके साथ होने क्या वाला है वो तो इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलेगा, जो अभी ओनली गुजराती लैंग्वेज में ही एंड ओनली थिएटर में ही रिलीज होने वाली है और जल्दी ही जो हमें शेमारूमी के OTT platform पे देखने को मिल सकती है, जहां पे ज्यादातर गुजराती मूवीज रिलीज होती हैं। इसके बाद नेटफ्लिक्स पे रिलीज होने वाली एक नई Korean political crime thriller web series Queen Maker, जिसे अभी 14 अप्रैल से नेटफ्लिक्स के OTT platform पे कोरियन और इंग्लिश के साथ साथ हिंदी डब में भी एक साथ ही रिलीज किया जाने वाला है, जिसकी कहानी एक ऐसी लेडी की होने वाली है जो खुद तो पर्दे के पीछे बैठी रहती है, जिसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं चलता, लेकिन जिनके लिए वो काम करती है उनको वो दुनिया के लिए स्टार्स बना देती है। तभी उस लेडी को कहते हैं क्वीन मेकर, जिसका मतलब होता है कि रानी बनाने वाली, जो किसी भी आम लड़की को पूरे देश की रानी के जैसे पेश कर सकती है, लेकिन अगर वो रानी बना सकती है तो किसी भी रानी को गिरा भी सकती है। बाकी इस पॉलिटिकल क्राइम मिस्ट्री थ्रिलर में क्या होने वाला है वो तो इस पूरी वेब सीरीज को देखने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन ये एक बढ़िया रिकमेंडेड वेब सीरीज होने वाली है, जो एक तो हिंदी डब में है दूसरी कोरियन है, तो सोने पे सुहागा होने वाली है ये वेब सीरीज। तो आज की वीडियो में इतना ही, जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए एंटरटेनमेंट की नई लिस्ट के साथ। तब तक के लिए ऐसे ही एंटरटेन होते रहने के लिए Lockdown Entertainment को सब्सक्राइब करते हुए घंटी दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना ना भूलें। और एंटरटेनमेंट की ऐसी ही अपडेट्स डेली के डेली लेते रहने के लिए Lockdown Entertainment के Instagram अकाउंट lockdown.entertainment33 को भी फॉलो करना ना भूलें। बाकी अपना और अपनों का ख्याल रखें और बुरी सोच वाले लोगों से दूर रहें। Tata, bye bye.